हाय फ्रेंड्स, करी पत्ता से रिलेटेड मैंने कई सारे वीडियो शेयर किया है कि आप करी पत्ता को कैसे घना बनाएँ, हरा भरा स्वस्थ कैसे रखें, अगर जल्दी से बड़ा करना है तो आप कौन सा फर्टिलाइज़र इसमें यूज़ करें, इसके लिए कौन सा बेस्ट फर्टिलाइज़र होता है, किचन वेस्ट जो हमारे होते हैं वाटर, उनमें से कौन सा बेस्ट होता है। बहुत सारे वीडियो मैंने शेयर किए हैं। आज स्पेशली मैं बात करने वाली हूँ इस पौधे में अगर कोई फंगस लग गया, बीमारी हो गया, जैसे मेरे इस पौधे में लगा हुआ है, तो आज मैं स्पेशली बात करूँगी कि इसे कैसे दूर करना है। तो लेट ना करके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए व्यूअर हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि मैं हमेशा एक होम गार्डनर हूँ, कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, बट अपने एक्सपीरियंस से सारी चीज़ें शेयर करती हूँ। तो ये जो है मेरा करी पत्ता का पौधा है, देख के कोई नहीं कहेगा कि इसमें किसी भी तरीके की बीमारी है, मगर इसमें जो है एक तरीके का पाउडरी फंगल बोलते हैं, वाइट वाइट से रहते हैं, बहुत ही छोटे छोटे से रहते हैं, बहुत ही बुरी तरीके से मतलब चिपके रहते हैं लीव्स पे। आप देखेंगे ध्यान से यहाँ पे तो हर एक लीप में फैल चुका है, सारे पत्तों में लगे हुए हैं और धीरे धीरे जो है ये स्टेम में भी फैल रहा है, जिसकी वजह से ये पूरा पौधा जो है कुछ टाइम में ये इसकी पत्तियाँ मतलब यूज़ नहीं कर पाएंगे। आ, किचन में ये डेली यूज़ होने वाला पौधा है, हर चीज़ में जो है हम इसका यूज़ करते हैं। एक हर्बल प्लांट है और इस पर जो है हम किसी भी तरीके का केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ बिल्कुल भी हमें नहीं करना चाहिए। मैं हमेशा जैसे घर की चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ, कोई केमिकल बाहर से लाती भी नहीं हूँ अपने पौधों में डालने के लिए। तो या यहाँ पे जो है इनिशियल स्टेज पे था तो मैंने बहुत सारा स्प्रे करके देख लिया कि कोई भी चीज़ काम नहीं कर रहा है। तो आज जो है मैं इसकी प्रूनिंग करूँगी, पूरी तरीके से कट करके निकाल दूँगी। आ, दुख तो हो रहा है बहुत ही ज़्यादा इसे करते हुए काटते हुए मुझे, क्योंकि इस बालकनी का मतलब ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक देता था, शान है, मतलब इसे मैं जैसे ही काट कट करके निकाल दिया मैंने, मुझे बहुत ही दुख हो रहा था देखने में, बालकनी मेरा ये सोना सोना लग रहा था करी पत्ता के बिना। आ, बहुत ही ज़्यादा मतलब फील हुआ। बट इसके भलाई के लिए, इस पौधे को दोबारा से हरा भरा स्वस्थ बनाने के लिए ये काम मुझे करना पड़ा। तो मैं जो है पूरी तरीके से इसकी कटाई कर दूंगी, क्योंकि हर एक ब्रांच में फैल गया है, जितने भी इसमें ब्रांच थे सभी में बहुत ही ज़्यादा धीरे धीरे ये रूट में भी हो गया है। जब मुझे मैंने रूट में देखा तब मुझे डाउट हुआ, तो मैंने सोचा इसकी प्रूनिंग करने के बाद इसका ट्रीटमेंट आगे मैं बताऊँगी क्या करना है। इसका ये फर्स्ट पार्ट में रख रही हूँ, सेकेंड पार्ट में इसे मैं बताऊँगी कि कौन सा मतलब होममेड फंगिसाइड पेस्टिसाइड यूज़ करें जिसकी वजह से ये पौधा दोबारा से हमारा हरा भरा हो जाए। तो सबसे पहले हम इसे कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसके लीव्स में जितने नीचे के लीव्स में ऊपर के लीव्स को वेस्ट नहीं करेंगे। ये जो है हमारा बहुत ही अच्छा इसका करी पत्ता का होममेड पाउडर आप बना सकते हैं। आ, इसका भी मैं वीडियो आपको जल्द ही शेयर करूंगी, कैसे बनाते हैं, कैसे लंबे टाइम तक एक साल तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही ईजी होता है करी पत्ते को पौधों को जो है ग्रो करना, इसे पाउडर फॉर्म में बना के रखना, लंबे टाइम तक आप फ्रिज में कैसे स्टोर करके रखें। अगर आप बाहर से करी पत्ता का पौधा लाते, अरे सॉरी पत्ते लाते हैं तो उसे कैसे स्टोर करना है, कैसे नहीं करना है।
तो सबसे पहले आज हम बात करते हैं कि इसे कैसे दूर करना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे कट कर दिया है। कट करने के बाद जो है कोई भी गीला कपड़ा ले लीजिए कॉटन का, और मैंने यहाँ पे जो है इसे हल्का सा गीला कर लिया है। फिर उसे हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे, पोंछ लेंगे, जितना हो सके जितना निकल सकता है उतना निकाल लेंगे और इस पर फिर बाद में हम स्प्रे करेंगे। आज इनिशियल स्टेज पे जो है पहला काम मैं क्या क्या कर रही हूँ उसी को बता रही हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अच्छे से पोंछ लेंगे। ये जब इतना ज़्यादा चिपके रहते हैं कि निकलते ही नहीं है बहुत ज़्यादा, इसे जो है पाउडरी फंगस बोलते हैं इस तरीके से। और सब जगह ये वाइट वाइट से दिखते हैं, बहुत ही ज़्यादा फाइन रहते हैं इस तरीके से। और ये धीरे धीरे रूट में भी फैल रहा था और पूरे लीव्स में भी ऊपर हो रहे थे, जिसकी वजह से मुझे मतलब उसे काट के निकालना पड़ा। और ये पौधा मेरा काफ़ी ज़्यादा पुराना है, लगभग ये आ, सात हाँ सात साल से एक ही पॉट में लगा हुआ है। शुरू में जो है मैंने इसे नर्सरी से ख़रीदा था, जब मेरे पास नहीं था, मैं यहाँ पे आई थी ट्रांसफ़र होके, तो करी पत्ता मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, तो इस वजह से मैंने इसे गमले में ग्रो कर दिया। तब तो पेड़ जैसा है, पेड़ जैसा हो जाता है, मगर मैं इसकी साइज़ को मेंटेन करके रखती हूँ, जिसकी वजह से ये अच्छे से ग्रो करता है। तो सबसे पहले इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। और ये स्पाइडर प्लांट इसमें अपने आप उगाया है, क्योंकि इसके बगल में मैंने स्पाइडर प्लांट रखा था, उसके रनर्स निकलते हैं बेबी प्लांट से ये पौधा इसमें बन गया। तो सबसे इस यहाँ पे सबसे पहले हम मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर लेंगे। बाद में जो है मैं इसमें डालूंगी, आज दालचीनी का पाउडर लगाऊंगी सारे स्टेम में, जहाँ से मैंने ब्रांच को कट कर लिया है, और साथ में मिट्टी में भी डाल देंगे। अगर आपके पास जो है मिट्टी नहीं, सॉरी दालचीनी का पाउडर नहीं है, तो आप हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी भी जो है बहुत ही अच्छा फंगिसाइड का काम करता है। आ, तो इस वजह से अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर ना हो तो जब भी कभी किसी पौधे में इस तरीके की बीमारी आती है, कुछ भी फंगस लग जाता है, तो आप यूज कर सकते हैं। दालचीनी का पाउडर भी बहुत ही बेस्ट होता है। यहाँ का जो एकदम पास वाला स्पाइडर प्लांट है मैं उसे निकाल दे रही हूँ, इसका एक नया पौधा बना लेंगे और जो दूर दूर है उसे अभी रहने देंगे, बाद में मुझे लगाना होगा तो उसे भी निकाल लेंगे। स्पाइडर प्लांट भी एक इंडोर प्लांट है, बहुत ईजिली ये ग्रो हो जाता है, कम केयर में अच्छे से ग्रो होने वाला पौधा है। तो यहाँ अच्छे से पहले हम गुड़ाई कर लेंगे। इसके रूट्स में भी धीरे धीरे ये फैल रहा है और ये पेड़ जैसा इतना बड़ा हो चुका है पौधा कि इसमें जगह नहीं है, इसके रूट सब बाहर आ रहे हैं, नीचे से भी रूट आ, मतलब सारा बाहर निकल रहा है। इसे रिपॉटिंग की ज़रूरत है, मगर मुझे कोई बड़ा पॉट मिल नहीं रहा है वेस्ट। जिस दिन मिलेगा उसका रिपॉट मैं ज़रूर करूँगी, रिपॉटिंग कैसे करना है। सबसे पहले मैं हाँ यहाँ पे जो है जितने भी ब्रांच हमने कट किए हैं उस पर अच्छे से दालचीनी का पाउडर लगा रही हूँ। और जैसा मैंने बताया, अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर ना हो तो हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी किसी भी पौधे में इस तरीके के फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं, जैसे कभी-कभी हमारे मोगरे के पौधे में भी हो जाता है, ज़्यादातर हिबिस्कस क्या गुड़हल के पौधे में हो जाता है इस तरीके का प्रॉब्लम, तो उसमें भी जब आप ब्रांच को कट करते हैं तो इस तरीके से आप जो है इसका पाउडर लगा सकते हैं दालचीनी का, नहीं तो हल्दी लगा सकते हैं। और मिट्टी में भी थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे और जब इसमें नई ब्रांच आएगी तो उसमें जो है हम दोबारा से स्प्रे करेंगे। इसका मैं आपको वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी जब ये बुशी होगा दोबारा से। तो फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली में, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।